भाई स्वागत है आप सभी का wifistudy studios पर, which is a part of Unacademy, option visible to everyone. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को, और इंपॉर्टेंट सेशन है यार, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है आप सभी के लिए, ठीक है। सेशन इंपॉर्टेंट है, आप सभी एक बार शेयर करिए सेशन को। और आपको पता ही है कि अपन लोग science करे बिना नहीं रहते, आठ बजे अपना science का ये जो धमाका सेशन होता ही होता है, ठीक है। बस एक बार कमेंट कर दो, क्या मैं विजिबल हूं सभी को, है ना, एक बार कमेंट कर दो और शेयर कर दो यार सारे के सारे, और जल्दी से जुड़ जाया करो टाइम पे। और ये क्लास इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ साथ यार देखो, जैसे आप ये क्लास ले रहे हो ना, इसके साथ आ-, आपको टॉपिक वाइज जी के सुबह पढ़ा रहा हूँ नौ बजे, ठीक है, वो भी बहुत महत्वपूर्ण क्लास है। करंट अफेयर अभी नौ बजे होगा, लाइव टेस्ट दस बज के पंद्रह मिनट पे होगा। सभी फ्री क्लासेस है, जो आपको एज इट इज मिलती हैं वो आपको मिलने वाली है। लिंक मैं करंट अफेयर का लगवा दूंगा, ठीक है, लिंक मैं करंट अफेयर का लगवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी हम ना प्रैक्टिस करते हैं science के कुछ अच्छे क्वेश्चन की, बताइए। जैसे ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस क्वेश्चन में ना बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कह रहा है in which of the following organ bile is stored. जल्दी से बताएगा, जो बाइल है वो कौन सी ऑर्गन में स्टोर होता है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, शेयर करना है सेशन को, ठीक है। बाइल जो है कौन सी ऑर्गन में, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। अभिषेक सुधर जाओ भाई तुम, ठीक है, चलो ठीक है, देते हैं जवाब तुम्हें। आओ Unacademy के क्लास में अभी करंट अफेयर में, ठीक है, लीवर में, ठीक है, दिमाग रखिएगा। बाइल जो होता है ना, बाइल किस में स्टोर होता है, ठीक है, किस में स्टोर होता है, लीवर में स्टोर होता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ऐसे ही आपसे पूछा है ना स्प्लीन का क्या क्वेश्चन है यार, देखो स्प्लीन का क्वेश्चन ये आता है कि जो आरबीसी डेड होते हैं ना, आरबीसी जो खत्म होते हैं वो एग्जैक्टली कहां पर जाते हैं, ठीक है, दिमाग रखिएगा स्प्लीन में जाते हैं। इस पे भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है, इस पे भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। और अपेंडिक्स जो है अब हमारे शरीर में एक क्या है, श्वेत अंग है, जिसे हम कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन। क्या कहते हैं इसे, हम कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन, श्वेत अंग हिंदी में, मतलब ऐसा अंग जिसका अब कोई कार्य नहीं है, ठीक है। अपेंडिक्स जो है ये पहले क्या करता था, सेलुलोज को डाइजेस्ट करता था, सेलुलोज को डाइजेस्ट करता था। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, दिमाग में रखें ये question cellulose, vestigial organ, RBC और लीवर का तो आ ही गया, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, Which of the following develop immunity system in our body? जल्दी से बताएं, हमारे शरीर में इम्यूनिटी सिस्टम कैसे डेवलप होता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। शेयर करना सेशन को, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, देखो इम्यूनिटी सिस्टम कैसे डेवलप होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब अरे यार ये रिपीटेड नहीं है दोस्त, हर एक क्वेश्चन का फॉर्मेट अलग होता है, ठीक है। हमारे एग्जाम का ज्ञान इतना सही है, उस ज्ञान को घुमा फिरा के ऐसे पूछ लो, ऐसे पूछ लो, ऐसे पूछ लूं, ठीक है, बस वही है आपका जो वो जो चीज सीखने वाली चीज यही है कि आपको क्वेश्चन किस तरीके से फॉर्मेट में पूछा जाएगा, ठीक है। Which of the following developed immunity system, तो अब आंसर इसका एंटीजन हो गया। पहले एक क्वेश्चन पूछा था उसमें मैंने आपको आंसर बताया था, क्या बोलते हैं, ठीक है, दिमाग पर रखिए, मैंने आपको बताया डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी बताया था, ठीक है। तो अब एक डब्ल्यूबीसी आपका इम्यूनिटी सिस्टम का क्वेश्चन आ रहा है, एक एंटीजन का आ रहा है, कंफ्यूजन तो होगी ना, <clears throat> ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बताइए, स्मोक किसका उदाहरण है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइएगा <clears throat> क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, स्मोक किसका उदाहरण, कमेंट करेगा। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? हाँ जी बिल्कुल आप कर सकते हो सचिन, यहां से जिस क्लास में आ जाओ वहीं से कर सकते हो, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। देखो अब स्मोक धुएं की बात हो रही है, अब कितना अब एक बच्चा कह रहा है सॉलिड इन गैस, ठीक है, बिल्कुल सही कह रहा है अभी भरद्वाज की भाई सॉलिड गैस में होता है। धुएं में क्या होता है कि हमारी पूरी तो गैस होती है और थोड़ा सा राख होती है, थोड़ी सी राख होती है, तो मैं कह सकता हूं इसको कि भाई सॉलिड डिस्पर्ज इन गैस इसका आंसर है, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन दे रखे हैं ना कि भाई liquid disperse in solid, gel का और ये सब उदाहरण आपको ना कहीं ना कहीं मिलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है ये क्वेश्चन का, ठीक है, जो आपको मिल सकता है। भाई शेयर करना सेशन को, इतना बड़ा क्वेश्चन आ रहा है, करना जरूरी है, ठीक है, शेयर करना सेशन को। क्वेश्चन का आंसर बताओ, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर बताओ। क्वेश्चन के पैटर्न पे जाओ, क्वेश्चन के पैटर्न को समझो, उस कंटेंट को सीख के किसी और क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो, ये सीखो, इसे कहते हैं प्रिपरेशन, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? देखिए carbon form compound by sharing of electron, बिल्कुल सही कह रहा है, कोवेलेंट बॉन्ड बनता है बिकॉज इसको चार इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, ठीक है, कंप्लीट करें। अब यार ये अभिकथन सही है, अभिकथन सही है और उसका मुझे कारण भी बिल्कुल सही लगा, उसका मुझे कारण भी बिल्कुल सही लगा है कि भाई assertion is correct and reason is also correct कि भाई कार्बन जो है इसके चार इलेक्ट्रॉन है जो शेयर करते हैं बाकी के चार इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है, जिससे ये कंप्लीट बनता है। तो आंसर मैं इसका क्या लगाऊंगा, ए लगाऊंगा। अब बच्चे अगर आप गौरव कुमार जैसे बी बता रहे हैं, assertion is correct reason is wrong, भाई मुझे बस रीजन बता दो क्यों ये गलत है, मुझे तो रीजन बिल्कुल करेक्ट लगा, ठीक है, मुझे तो रीजन बिल्कुल करेक्ट लगा, जल्दी से बताइए। हाँ मैं ये कह सकता हूँ ये क्वेश्चन रिपीट है और करना जरूरी भी है क्योंकि एंजाइम के क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, कह रहे कि भाई enzymes are killed at which temperature. मैं आपको सिंपल सी बात करूं कि एंजाइम ना बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर होने पे खत्म होते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर होने पे खत्म होते हैं कि अगर तापमान बहुत ज्यादा है तो एंजाइम खत्म होते हैं, ठीक है, तापमान बहुत ज्यादा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सा वार्म ब्लडेड है, ठीक है। अब बताओ इसमें से कौन सा वार्म ब्लडेड है। अब इसका कोई बोलेगा कि सर आपने एक कोल्ड ब्लडेड का कराया था टोर्टोइस, ठीक है, कछुए का, ठीक है। अब मैं वार्म ब्लडेड का पूछ रहा हूं, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कौन सा वार्म ब्लडेड है।
शेयर करिएगा सेशन को, जल्दी से बताइए कौन सा वार्म ब्लडेड है इसमें से। अच्छा क्वेश्चन है, वार्म ब्लडेड का अगर पूछा जाए तो चमगादड़ है। अब चमगादड़ क्यों है वार्म ब्लडेड? बिकॉज चमगादड़ एक मैमल है, ठीक है, मैमल है और mammal are always warm blooded, ठीक है। तो इसी वजह से हमारा क्वेश्चन का आंसर क्या है, बैट इसका आंसर है, ठीक है। और कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं लेकिन अदरवाइज मैमल आर 99% अपना वार्म ब्लडेड कैटेगरी में ही आएंगे, ठीक है। तो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा, ठीक है, बताइए। एक्स्ट्रा ग्लूकोज, जैसे मान लो मेरे शरीर में एक्स्ट्रा ग्लूकोज है और वो किस में कन्वर्ट हो गया, ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो गया, बिल्कुल सही बात, ठीक है। और किस में स्टोर हुआ, अब सवाल यहां पे उठता है कि स्टोर किस में हुआ, हमने उसे किस में स्टोर किया, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। हमने उसे किस में स्टोर किया, एक्स्ट्रा अगर ग्लूकोज है तो वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होगा और स्टोर किस में होगा, आंसर क्या है, ठीक है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दोबारा लीवर इसका आंसर, मैंने आपको अभी एक क्वेश्चन कराया लीवर का, वही क्वेश्चन है ये, ठीक है, वही क्वेश्चन है। अब वही क्वेश्चन कैसे आ गया, ठीक है, देख लो, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, पेनक्रिया पहले बाइल के फॉर्मेट में आया, अब इसका आंसर ये है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Name the plant hormone which increase the activity of cambium in the wooden plants, ठीक है। कैम्बियम की एक्टिविटी को कौन सा हार्मोन, जैसे अगर मैं ये टहनी बताऊं और टहनी के ये पत्ती है, ठीक है, इसके बीच में जो है ना वुड एरिया कैम्बियम, ठीक है, ये इंक्रीज होता है किस हार्मोन की वजह से, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इसका आंसर क्या है, दिमाग रखिए, जिब्रेलिन इसका आंसर है, एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, जिब्रेलिन इसका आंसर है, ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा मुझे बताइए आप में से किस किस ने IB का फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है, IB का फॉर्म भरा हुआ है, IB का फॉर्म भरा हुआ है, एक बार ही कमेंट बॉक्स में ना ईमानदारी से बताइए कौन कौन IB का फॉर्म भर के बैठा हुआ, जल्दी से बताइए, जल्दी से कमेंट करेगा सारे के सारे, हर एक बच्चा, जो जो बच्चा IB की तैयारी कर रहा है। लार्जेस्ट आर्टरी कौन सी है हमारे शरीर में, हमारे ह्यूमन बॉडी में कौन सी है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। लार्जेस्ट आर्टरी कौन सी है हमारे शरीर में? आर्टरी मतलब जो अपनी धमनियां है ना, दो चीजें होती है, एक तो नस एक धमनी, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि भाई धमनी सबसे बड़ी कौन सी शरीर में, ठीक है, आंसर क्या है, ठीक है, ठीक है। चलिए कईयों ने नहीं भरा, क्या बात है, ऐसा क्या हो गया, ठीक है। एरोटा इसका आंसर, बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि भाई एरोटा जो है ना लार्जेस्ट है, ठीक है, एरोटा जो है लार्जेस्ट आर्टरी है हमारे शरीर में, तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आर्टरी के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये आसान क्वेश्चन कर रखा है हमने, ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन फादर, फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन है, who is the father of genetics, question number 12 का आंसर बताइए। आसान क्वेश्चन हमें पता होना चाहिए हर बारी, ठीक है, जॉर्ज मेंडल है। सारे क्वेश्चन कवर करेंगे, एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखो बेटा, कोर्सेज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। आप जैसे चाहते हो कि एकदम आप बिल्कुल थ्योरी पढ़ो, नए नए कंटेंट को कवर कर लो, ठीक है, वो सब कुछ चाहे किसी भी सब्जेक्ट की बात करो, आप यहाँ पे जाके जुड़ रहे हो तो आपको बहुत सारे कोर्सेज ऐसे मिलेंगे, हर एक बैच को आप एनरोल कर सकते हो उसमें, ठीक है। आपको क्या करना है, इसके लिए live Aman refer code use करना है, गोल एसएससी सिलेक्ट करके, SSC goal get option click month select करके refer code live Aman use करिए टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए, ठीक है। इससे डिस्काउंट हो जाएगा, कॉस्ट आपकी क्या है चौबीस मंथ में सबसे कम होती है, ठीक है। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन, बताइए डायमंड और ग्रेफाइट के लिए क्या स्टेटमेंट सही नहीं है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डायमंड और ग्रेफाइट के लिए क्या स्टेटमेंट सही नहीं है? बेटा मैंने आपको बता दिया अक्षित अभी, ठीक है, बाकी क्लास के एंड में बताता हूं, ठीक है। देखो अगर मैं डायमंड और ग्रेफाइट की बात करूं ना, अब इसमें क्वेश्चन देखो, both are made of element of carbon, बिल्कुल सही यार, कार्बन के बने हुए, ठीक है। बोथ आर आइसोटोप्स, क्या ये सही है, क्या ये सही है? इसमें ऑप्शन में दे रखा है बोथ आर एलोट्रोप, ये तो सही है, ठीक है, ये तो सही है, ठीक है, लेकिन आइसोटोप नहीं होते क्योंकि ये दोनों एग्जाम्पल एलोट्रोप का है। ये किसका उदाहरण है, ये एलोट्रोप का उदाहरण है, ठीक है। डायमंड, ग्रेफाइट और सी सिक्सटी दोनों तीनों के तीनों क्या है, एलोट्रोप का उदाहरण है, तो इस वजह से स्टेटमेंट जो है भी गलत है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएंगे, ठीक, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएंगे, ठीक है। आंसर क्या है इसका, हीलियम इसका आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन है, what is the average life of red blood corpuscles, ठीक है, लाल रक्त कणिकाओं का एवरेज अगर मैं बात करूं लाइफ क्या है, देखो यार बिल्कुल सिंपल सा है, ठीक है, आंसर इसका सौ से एक सौ बीस है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर है, जल्दी से बताइए, कर रखा है क्वेश्चन, ये बताइए। मैं आपको साइंटिफिक रोज नए नए कराने की कोशिश करता हूं, मैं वही चीज नहीं लेके आता हूं जो आपको मेरे को मतलब नहीं चाहिए, और वो चीज मैं पुरानी रखता हूं जो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्वेश्चन आता ही उसी में से है, ठीक है। बहुत आप अलग पढ़ लोगे। मैं आपको बोलूं कि मैंने आपसे सिंपल सा सवाल पूछा कि क्विट इंडिया मूवमेंट में, ठीक, किसके द्वारा शुरुआत की गई, ठीक है, आपने आंसर दे दिया महात्मा गांधी, इतना ही ज्ञान है। अगर उसके बाद झाड़ने लगो तो आप ये भी कहोगे कि भाई क्विट इंडिया मूवमेंट में महात्मा गांधी जी के साथ किस किस व्यक्ति ने कहां कहां साथ दिया।
क्वेश्चन में नहीं आएगा, बशर्ते आपका ज्ञान बहुत ज्यादा हो, आपको पता हो, लेकिन पेपर में नहीं मिलेगा आपको, गारंटी है इस चीज की, ठीक है। तो उसका फायदा क्या है जो आपको बस ज्ञान दिखाने के लिए हो, ठीक है। तो कोबरा इसका आंसर, वो चीज आती है जो उसको प्रैक्टिस करो बार बार, ठीक है। Which one of the following is not a digestive enzyme in human system, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सा डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं है, आता ही डाइजेस्टिव सिस्टम में से क्वेश्चन है, तो याद रखिए गैस्ट्रिन इसका आंसर है, ठीक है, गैस्ट्रिन इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, क्या है इस क्वेश्चन का answer, commercial value coke is obtained. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जो कॉर्क है जो कमर्शियली जो प्रोड्यूस करते हैं यूज करने के लिए इंडस्ट्रीज में, वो किससे मिलता है? अच्छा क्वेश्चन है, मुश्किल है क्वेश्चन, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, ठीक है। कॉर्क किससे प्रोड्यूस होता है, कमेंट करिएगा, है ना। कोक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर क्या है इसका, ठीक है, कैरपस सेप, ठीक है। साइंटिफिक वर्ड्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, साइंटिफिक वर्ड्स है जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मुश्किल भी है और साइंटिफिक, ये भी नया क्वेश्चन। देखो इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि जब मैं कर्ड देख रहा हूं तो मेरे लिए आसान हो गया। Bacteria responsible for the formation of curd, तो लैक्टोबैसिलस है क्योंकि दूध से ही बनता है दही, तो वो हम मिल्क का याद रखते हैं तो अपना कर्ड भी वही रहेगा, ठीक है, कर्ड भी वही रहेगा। अगर आप ऐसे क्वेश्चन को गलत कर रहे हो तो दिक्कत होने वाली है, ठीक है, दिमाग में रखना। अगर आप ऐसे क्वेश्चन को गलत कर रहे हो तो आपके लिए दिक्कत होने वाली है, क्योंकि ये सबसे आसान क्वेश्चन में से एक है। एक और क्वेश्चन देखिए, जैसे ये क्वेश्चन है, which among the following is a common end product of anaerobic respiration. प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा प्यारा क्वेश्चन, कमेंट करेगा, ठीक है। एनएरोबिक रेस्पिरेशन में कॉमन एंड प्रोडक्ट क्या है, जल्दी से बताएगा। एनएरोबिक रेस्पिरेशन में सबसे ज्यादा जो कॉमनली हमें उत्पादक मिलता है आखिर में, वो उत्पादक कौन सा होता है, जल्दी से बताएगा। अच्छा क्वेश्चन, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दिमाग पर रखिए, लैक्टिक एसिड इसका आंसर है। क्या है इसका आंसर? लैक्टिक एसिड इसका आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, हाँ जी, बायोकैटलिस्ट क्या होते हैं, कमेंट करिएगा, what are biocatalyst, question number 22 का आंसर, ठीक है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कौन सा बायोकैटलिस्ट जो है इसमें से टर्म यूज कर सकते हैं कि भाई ये बायोकैटलिस्ट है, जल्दी से बताएंगे, कमेंट करिएगा और शेयर करिएगा सेशन को सारे के सारे, जल्दी से एक बार शेयर करो सेशन को, कमेंट करिएगा साथ के साथ। मैं आपके लिए स्पेशल IB की क्लासेस लेके आऊंगा फ्राइडे को, ठीक है। फ्राइडे को अगर आपने IB पढ़ा है तो मैं स्पेशल, अगर आपने फॉर्म भरा है तो आपके लिए बहुत फ्राइडे को स्पेशल सेशन मिलने वाले हैं, ठीक है, IB के लिए, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बायोकैटलिस्ट। देखो यार बायोकैटलिस्ट इसमें से क्या होते हैं, एंजाइम्स ही होते हैं। किसी भी अगर मैं एंजाइम की बात करूँ ना, वो बायोकैटलिस्ट ही होता है अपने आप में, ठीक है। और वैसे कुछ बच्चे ना इसका आंसर प्रोटीन भी लिख देते, ठीक है। मैं कहता ठीक है अगर प्रोटीन होता, इधर ऑल प्रोटीन लिखा ना तब मैं गलत कहूंगा, ठीक है। सिर्फ इधर प्रोटीन होता ना तो ये भी आंसर सही हो जाता, ठीक है, लेकिन ऑल प्रोटीन की वजह से ये क्वेश्चन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर हाँ जी, <clears throat> थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, अगर एक मोशन सिर्फ एक प्लेन पे हो रहा है, ठीक है, it is on one plane, ठीक है, सवाल पूछा जा रहा है कि ऐसे मोशन को हम क्या कहते हैं, ऐसे मोशन को हम क्या कहते हैं, जल्दी से बताएंगे, ठीक है, ठीक है, जल्दी से बताएंगे, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, प्लेन मोशन कहते हैं, ठीक है, दिमाग रखिए प्लेन मोशन। अब कुछ बच्चे इसका आंसर रेक्टिलीनियर लगाएंगे, ठीक है, कुछ बच्चे इसका आंसर रेक्टिलीनियर लगाएंगे, तो भाई रेक्टिलीनियर और प्लेन मोशन में फर्क होगा, ठीक है, रेक्टिलीनियर और प्लेन मोशन में फर्क होता है, याद रखिएगा, ठीक है, प्लेन मोशन इसका आंसर है, रेक्टिलीनियर नहीं है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये कर रखा है क्वेश्चन, एक कर लो फिर भी, ठीक है। देखिए जाइलम जो है, ठीक है, अगर वो सेकेंडरी प्राइमरी जाइलम है तो उसे हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी फॉर्म प्राइमरी जाइलम, ठीक है, सेकेंडरी फॉर्म, ठीक है, मतलब एक पहले जाइलम फॉर्म हुआ और उसके बाद दूसरा जाइलम फॉर्म हुआ, तो उसमें से जो सेकंड फॉर्म प्राइमरी जाइलम है उस एलिमेंट को हम क्या कहते हैं, कमेंट करेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, कमेंट करेगा। एक अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। आंसर क्या है बेटा, इसका आंसर क्या है, ठीक है, मेटाजाइलम इसका आंसर है, ठीक है, मेटाजाइलम इसका आंसर है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, मेटाजाइलम इसका आंसर है, ठीक है दोस्तों। आंसर किसका, मेटाजाइलम इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, change of liquid in into vapour at any temperature below the boiling point, boiling point से जस्ट नीचे जो है उसको हम क्या कहेंगे, कमेंट करेगा, जस्ट बॉइलिंग पॉइंट से नीचे, ठीक है। बाकी तो आप सभी जानते हैं, मैंने कल एक क्वेश्चन कराया था बॉइलिंग पॉइंट का, एग्जैक्टली उसका डेफिनेशन था वो बॉइलिंग पॉइंट का। अब यहाँ पे क्या बॉइलिंग पॉइंट आंसर होगा इसका, मैं ऑप्शन में आपसे आंसर देख लेता हूँ एक बार, आप खुद आंसर कमेंट करिएगा क्या आंसर बॉइलिंग पॉइंट होगा इसमें, जल्दी से बताइए। कल मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था, ठीक है, ठीक है, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दिमाग पर रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर इवेपोरेशन है, ठीक है। अभी अब इसका आंसर बॉइलिंग पॉइंट लगाओगे तो आप क्या कर रहे हो, पाप कर रहे हो, क्योंकि अगर आपसे हंड्रेड परसेंट बोला जाता ना तब मैं कहता हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, अब यहां तो बॉइलिंग पॉइंट से बिलो कह रहा है तो बॉइलिंग पॉइंट तो हो ही नहीं सकता ना, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ ट्वेंटी सिक्स का, प्लांट और एनिमल में क्या डिफरेंस होता है, कमेंट करिएगा आप। सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई आपसे पौधे और जानवरों में विभिन्नता पूछी जा रही है कि क्या डिफरेंस है, बताइए क्या डिफरेंस हो सकता है, कॉमन सेंस है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
ठीक है, आंसर क्या है? ठीक है, चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दिमाग पर रखिएगा लोकलाइज ग्रोथ। बेटा जिसको भी किसी भी तरीके का डाउट पूछना है ना, उसका सबसे आसान तरीका है, मेरा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Unacademy का प्रोफाइल है, वहां पे उसे फॉलो करो और उसके बाद उसके मैसेज बॉक्स पे मुझे मैसेज कर दो, ठीक है, अगर कोई भी डाउट, ठीक है। Localize, name a gas use in high speed photography. High speed photography में कौन सी गैस यूज होती है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? हाई स्पीड फोटोग्राफी में कौन सी गैस यूज होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, कमेंट करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाई स्पीड फोटोग्राफी में यूज होता है क्रिप्टॉन, ठीक है, नया क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताओ। क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन सारे मुश्किल हैं, सारे मुश्किल क्वेश्चन है और अच्छे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर बताएगा सारे के सारे। अभी अपना दस बज के पंद्रह मिनट पे एक लाइव टेस्ट भी होगा और साथ के साथ इस चीज को याद रखना, लाइव टेस्ट के साथ साथ, ठीक है, अपना 9 बजे का करंट अफेयर मत छोड़िया करो बीच में जो होता है Unacademy पे, ठीक है, फ्री क्लास जो होती है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डायलिसिस प्रोसेस यूज किया जाता है पेशेंट्स के द्वारा अगर उनकी किडनी क्या अफेक्टेड है, ठीक है। इस पूरे फिनोमिना को क्या कहते हैं, इस पूरे फिनोमिना में क्या होता है? देखो डायलिसिस प्रोसेस में क्या होता है, ठीक है, ऑस्मोसिस होता है, ठीक है। डायलिसिस प्रोसेस में क्या होता है, ऑस्मोसिस होता है। ब्लड जो है एक प्रेशर वैल्यू से दूसरी प्रेशर वैल्यू में जाता है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से होके, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से होके, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए भाई, शेयर करना सेशन को बताएगा, जाइलम किसके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, जल्दी से बताएगा। कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई पानी का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, तो आंसर जाइलम लगाते हो। कभी जाइलम का पूछ लिया तो आंसर पानी लगा दो, ठीक है, जाइलम और जल एक ही है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर 32 बताओ, वो क्वेश्चन करा हुआ है, ये क्वेश्चन ना एक बार ही और रिवाइज, ठीक है, मैं आपको 2-3 बारी और कराऊंगा क्योंकि ये फैक्ट है और ये फैक्ट आता है पेपर में, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाइड्रोजन एटम जो है उसका इक्विलिब्रियम डिस्टेंस कितना होता है, कमेंट करेंगे। हाइड्रोजन एटम का इक्विलिब्रियम डिस्टेंस कितना होता है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, दिमाग रखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इसका, 0.74 एंगस्ट्रॉम इसका आंसर है। द रेनबो हैज, ठीक है, देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ना मुश्किल क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है, इसको समझ भी लेना चाहिए, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? रेनबो की अगर मैं बात करूं, ठीक है, देखो यार क्वेश्चन को समझो, मुश्किल है क्वेश्चन थोड़ा सा। अगर मैं बात करूं, हमारा जो रेनबो है ना वो अर्थ के ऐसे चारों ओर बनता है, ठीक है, और इसमें कहा जा रहा है कि इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, ये है कि red light is the inner most colour, earth के चारों ओर बनता है, और कह रहा है कि red light is the inner most, यानी कि आर इधर होगा और वी इधर होगा। ये बिल्कुल गलत है ना, क्योंकि ये स्टेटमेंट में कह रहा है red light is the inner most, तो रेड इधर होगा वी इधर होगा। और कभी भी आपने ऑब्जर्व किया हो ना तो विबग्योर में वी नीचे होता है, आर ऊपर होता है, ठीक है, तो इस हिसाब से वी नीचे आर ऊपर, वॉयलेट इनर मोस्ट होना चाहिए, आर आउटर मोस्ट होना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट गलत है, और हमें गलत बताना ना, red light is the inner most colour, ठीक है, तो आंसर इसका क्या है, ये है। देखो मुश्किल क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, हमें समझने की देर, ठीक है, हमें समझने की देर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, right portion of human heart receive dash blood. बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। अगर मैं बात करूं पूरे हार्ट के चार चैम्बर है ना, चार चैम्बर में से इस पोर्शन में कैसा हार्ट होगा, कैसा ब्लड आएगा, ठीक है, इस पोर्शन में कैसा ब्लड आएगा, जल्दी से कमेंट करिएगा, ठीक है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई, शेयर करना सेशन को और जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो यार अब इसमें ना इस तरफ की बात करूं तो एग्जैक्टली प्योर ब्लड आएगा, ठीक है, एग्जैक्टली क्या है, प्योर ब्लड आएगा, क्योंकि हमारा ऑक्सीजन इधर से आता है ना, हमारा ऑक्सीजन इधर से आता है। अब यार तुम इम्प्योर क्यों बता रहे हो, अच्छा राइट साइड बोला है तो यार फिर क्या दिक्कत है, तो देखिए प्योर ही आएगा इसका आंसर, इसका आंसर हंड्रेड परसेंट प्योर है, ठीक है, इसका आंसर हंड्रेड परसेंट प्योर है, क्योंकि ऑक्सीजन एंटर करेगा ना इसमें, इस पोर्शन में ऑक्सीजन एंटर करता है तो ये प्योर ब्लड ही आता है, ठीक है, इंप्योर गलत लग रखा है, हंड्रेड परसेंट इसका आंसर प्योर ही होगा, ठीक है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर है, इंप्योर पे मत जाओ भाई, आंसर मत देखो कि आप ये आंसर लिखा है तो ये सही होगा, ठीक है, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। कभी कभी मैच ऐसे जो करते हैं ना, जो कंटेंट बनता है तो उसमें गलती से, ठीक है, वो डायरेक्ट हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर प्योर ही लिखिएगा इसका, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, रात को आठ बजे होती है क्लास डेली, ठीक है, आप कल भी इसी क्लास में, जैसे आप, आप चाहते हो ना कि कल भी इसी क्लास में आना, तो आप आ सकते हो। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएँगे। Which of the following is a cold blooded animal, अब आसान है क्वेश्चन, ठीक है, आंसर क्या इसका, स्नेक इसका आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, which of the following carry oxygen to various part of human body, आसान क्वेश्चन, ठीक है, हमारे पूरे शरीर में ऑक्सीजन को कैरी करने का काम आरबीसी का है, रेड ब्लड सेल का है, ठीक है, दिमाग रखिए, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, अरे बेटा राइट हैंड की बात हो रही है ना, तो अगर मैं जब भी राइट बोलता हूं ना तो राइट हमेशा क्लॉकवाइज आता है, ठीक है, राइट हमेशा क्लॉकवाइज होता है, इसी वजह से इसका आंसर प्योर ही रहेगा, ठीक है। अगर वो राइट की जगह लेफ्ट कहता ना तब आंसर इंप्योर आ जाता, ठीक है, दिमाग रखे तब आंसर इंप्योर हो जाता। रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, उस क्वेश्चन के आंसर को देख के थोड़ी ऐसा सोचोगे कि बस ये लिख दिया इसमें, ऐसा थोड़ी है कि मतलब लिख दिया तो वो सही होगा, वो गलत भी हो सकता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हम कंसेप्ट के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, pheromones are generally produced by which of the following, जहर है आमतौर पे इसे हम क्या कहते हैं, बताइए किसमें प्रोड्यूस होता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इंसेक्ट्स में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए। What do we call up, अच्छा क्वेश्चन है, polymer which have strong intermolecular forces between the chain, बताइए ऐसे पॉलीमर को हम क्या कहते हैं जिसके बीच में ना बहुत स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्स होती है, ठीक है। इंटरमोलिकुलर फोर्स ये मतलब वो पॉलीमर बहुत ज्यादा जटिल है, ठीक है, बहुत ज्यादा जटिल है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, आंसर क्या है इसका, फाइबर इसका आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, फाइबर इसका आंसर। फाइबर आप कभी भी कहो ना कि भाई लोहे का अल्टरनेटिव क्या है, स्टील कहते हैं, और स्टील के भी बाद और क्या आता है, फाइबर यूज करने लग गए आप, क्योंकि वो लाइट भी होता है, स्ट्रॉन्ग भी होता है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। अरे यार अक्षित शर्मा बेटा पढ़ाई कर लो, ठीक है, आप पढ़ भी रहे हो, आधा घंटा हो गया आपको पढ़ते हुए, और आप ये भी कह रहे हो रिपीटेड क्वेश्चन है मेरे भाई, ये कभी भी नहीं कराया मैंने क्वेश्चन आपको अभी तक, ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने आज तक नहीं कराया आपको, ठीक है। चलिए प्रैक्टिस करनी है और मैं रिपीट कराता हूं, मैं हर दस क्वेश्चन में से चार क्वेश्चन रिपीट कराता हूं, ठीक है। और वो किस लिए कराता हूं, बिकॉज अगर मैं रिपीट एक दस दिन तक नहीं कराऊंगा ना, यू विल फॉरगेट, और तुम फुल ही जाओ, अगर तुम भूल ही जाओगे इन चार क्वेश्चन को तो मेरा उस दिन कराए का वेस्ट हो जाएगा जिस दिन मैंने आपको ये चार क्वेश्चन कराए, ठीक है। एक स्ट्रेटेजिक तरीके से पढ़ोगे ना तभी सिलेक्शन होगा, ठीक है, ऐसा नहीं पूरा ज्ञान ले लिया। आप कभी भी एक किताब को पूरे दिन में पढ़ जाओ, वो किताब आपके लिए वेस्ट है, ठीक है, कुछ याद ही नहीं रहेगा, ठीक है। उस किताब को बार बार पढ़ोगे तब जाके फायदा है, ठीक है। अब क्या है कि भाई स्काई नीला किस लिए दिखता है, ठीक है, आसमान नीला किस लिए दिखता है, स्कैटरिंग तो होती है, लेकिन स्कैटरिंग कौन सी, रेले स्कैटरिंग होती है, ठीक है, रेले स्कैटरिंग होती है। एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का, dash is the study of physical form and external structure of plant, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, हाँ जी, आंसर क्या है इसको? ठीक है, फाइटोमॉर्फोलॉजी कहते हैं, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है, दिमाग रखिए, फाइटोमॉर्फोलॉजी कहते हैं। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, बैम्बूसा, ये साइंटिफिक नेम मैं हमेशा ऑलमोस्ट नहीं कराता हूं, लेकिन बस ये बैम्बूसा आप नाम से ही जान सकते हो, बैम्बूसा बैम्बू से संबंधित है, करा होगा आपने कहीं ना कहीं पढ़ा भी होगा। हाँ जी, यूरिन का एबनॉर्मल कंस्टेंट, देखो मैं आपको इसमें ना करा चुका हूं ये क्वेश्चन, लेकिन ये ऑप्शन नहीं कराया मैंने, ठीक है, आपको मैंने इसमें ना कीटोन बॉडी का करा रखा है, मैंने आपको इसमें ना कीटोन बॉडी का करा रखा है कि भाई कौन सा एबनॉर्मल कंस्टेंट है, उसमें आंसर था कीटोन बॉडी, ठीक है, वो अब इधर कीटोन बॉडी तो कहीं नहीं है, ठीक है, दिमाग रखे, ये कीटोन बॉडी तो अब कहीं भी नहीं है, लेकिन आंसर फिर भी आएगा अपना, ठीक है, आंसर कीटोन बॉडी के नहीं दे रखा। अपनी ये क्लास आठ बजे डेली हो रही है, आप बस wifistudy studios ओपन करके रात को आठ बजे जुड़ जाओ, आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए science के। फुल science हो रही है, इसके बाद करंट अफेयर कराऊंगा अलग से, उसके बाद अलग से जीके भी कराऊंगा, लेकिन पहले science, ठीक है। और आठ बजे डेली होती है, टाइमिंग अपनी एट पी एम डेली का, कल भी होगी इसी चैनल पर। अब इसमें कीटोन बॉडी नहीं दे रखा, लेकिन एल्ब्यूमिन दे रखा, एल्ब्यूमिन थोड़ी होगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, ये कर रखा है क्वेश्चन, छोड़ेंगे, ये भी कर रखा है, हो गया हमारा। Where does the oxidation take place in galvanic cell, ये अच्छा क्वेश्चन है। कल मैंने आपको गैल्वेनिक सेल का एक क्वेश्चन कराया था, ठीक है, मैंने आपको कहा था कि भाई जो केमिकल एनर्जी है उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का और इलेक्ट्रिकल एनर्जी से केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस कराने के दो क्वेश्चन कराए थे, ठीक है, उसमें गैल्वेनिक सेल आंसर था, ठीक है। अब कह रहा है कि गैल्वेनिक सेल में ऑक्सीडेशन कहां पे होता है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। हाँ जी भाई बिल्कुल होगी, ठीक है, आशीष त्यागी, अपनी क्लास सारी होनी है जो होती है, ठीक है। 9 पीएम का करंट अफेयर का तो लिंक मैं पहले ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा चुका हूं, आप देख लेना। वीडियो के सबसे नीचे, सब, जो सबसे ऊपर जो पहला लिंक है ना 9 पीएम करंट अफेयर का, ओपन करके लाइव अमन रेफर कोड लगा के जुड़ जाना। अच्छा है क्वेश्चन कि भाई गैल्वेनिक सेल में क्या है, एनोड होता है, ठीक है, ऑक्सीडेशन एनोड में होता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, एनोड पे, और बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, उसका बस आपको ऐसे याद करना है, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, ओ आर है ना, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, ठीक है, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, ऐसे याद रखना है, ठीक है, दिमाग रखिएगा, ठीक है। बताइए which of the following is true about the water molecule, comment करेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करेंगे।
ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है। कह रहे कि भाई वाटर मॉलिक्यूल के लिए क्या स्टेटमेंट सही है, ठीक है, it has a band shape structure, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, the bond angle is 120 degree, it is a non polar solvent, ठीक है। तो यार इसमें ना ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, क्योंकि ना H2O का ना स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, ऐसे बनता है ये, ठीक है, ऐसे बनता है, ठीक है, बैंड शेप स्ट्रक्चर होता है, तो इसी वजह से आपका स्टेटमेंट में आंसर ए बिल्कुल सही, ठीक है, A is the correct answer. और बॉन्ड एंगल 120 होता है, ये नहीं है ऐसा, ठीक है, बॉन्ड एंगल 120 होगा, 120 होगा ना तो वो कुछ ऐसे सा बन जाएगा, ठीक है। और ऐसा कभी एंगल मैंने देखा नहीं है ना हमारी किसी ncert में ऐसा कोई स्ट्रक्चर बताया H2O का, ठीक है, तो ऑल ऑफ दी अबव तो आंसर हो नहीं सकता इसका, ठीक है, दिमाग में रखें। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, टॉपिक वाइज जीके। अब कोई कहेगा सर इसका क्लास का क्या फायदा, इस क्लास का उतना ही फायदा है जितना फायदा आपको ना किसी और अन्य क्लास में, ठीक है, बहुत महीनों तक पढ़ने से हो सकता है, ठीक है। मैं आपको इस क्लास में एक महीने स्ट्रक्चर्ड वाइज टॉपिक जीके पढ़ा रहा हूं, कितने बजे, सुबह 9 बजे, ठीक है। इससे उम्दा कंटेंट में कहीं नहीं पढ़ा सकता और सारा कंटेंट यह होता है। 8 को ज्योग्राफी बोला तो ज्योग्राफी कराई, आज 9 तारीख को पॉलिटी बोला तो पॉलिटी कराई, कल सुबह हिस्ट्री का है शेड्यूल में तो कल हिस्ट्री कराऊंगा। एक हफ्ते पहले इसका शेड्यूल बना के रख देता हूं, तो 10 तारीख यानी कि कल सुबह 9 बजे अपना इसी चैनल पर wifistudy studios पर ही होगी, ठीक है, क्लास। आंसर इसका दिमाग रखना। बताइए, when nitrogenous waste accumulate in the blood which organ is not functioning, बताइए हमारे अगर शरीर में नाइट्रोजनस वेस्ट इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, इकट्ठा हो जाता है, ठीक है, तो उस समय कौन सा हमारे शरीर का अंग है जो काम करना बंद कर देता है, जल्दी से बताइए कौन सा ऐसा शरीर का अंग है जो काम करना बंद कर देता है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, किडनी इसका आंसर है, ठीक है, किडनी इसका आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो यार, ऑब्वियसली नाइट्रोजनस वेस्ट इकट्ठा होगा तो किडनी ही तो काम नहीं करेगी, नाइट्रोजनस वेस्ट से ही तो संबंधित है किडनी, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, what is a pepper plant, जो आ, काली मिर्च का पौधा होता है ना, वो एक बेल होती है, ठीक है, वो एक बेल होती है, आसान क्वेश्चन है। हाँ जी, पानी जो है कार रेडिएटर में यूज किया जाता है, इसका कारण क्या है? पानी को कार रेडिएटर में यूज किया जाता है, इसका क्या कारण है, जल्दी से अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे कि भाई पानी को कार रेडिएटर में क्यों यूज किया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर।
ठीक है, आंसर क्या है? ठीक है, कार एडिट में इसमें क्योंकि ना इसका हाई स्पेसिफिक हीट होता है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer fifth state of matter कौन सा, मैंने बहुत बार बता रखा हो रखा है ये क्वेश्चन, छोड़ेंगे। ये क्वेश्चन बताइए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, जल्दी से बताइएगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है बेटा? जो हार्ट वाला क्वेश्चन है ना उसे अभी हम देखेंगे, कल देखते हैं हार्ट वाले क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए थायो, ठीक है, इथेनॉल अमीन इसका आंसर है, कल देख लेंगे हार्ट वाले क्वेश्चन को, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, जो हार्ट वाला क्वेश्चन है ना, इम्प्योर और प्योर वाला, ठीक है, उस क्वेश्चन को ना कल एक बार देख लेंगे, ठीक है, दोबारा, ठीक है, कल देख लेंगे इम्प्योर और प्योर वाले क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, if the xylem and phloem are arranged in the same radius such a vascular bundle is called as what. ठीक है, जाइलम और फ्लोएम को ना दोनों को एक ही रेडियस में अगर अरेंज किया है, ऐसे वस्कुलर बंडल को हम क्या कहते हैं, ठीक है। मुश्किल क्वेश्चन है, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, ठीक है। चलिए आंसर क्या है, कोलेटरल इसे कहेंगे कि भाई वो कोलेटरल जो है पैटर्न होता है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, अगर एक व्यक्ति क्लियरली नहीं दे सकता दस मीटर के बाद, ठीक है, उसे क्या है भाई, बिल्कुल सिंपल सी बात है, वो उसे निकट दृष्टि है, उसकी सिर्फ पास की दृष्टि है, दूर की है ही नहीं, ठीक है, दिमाग तो मायोपिया इसका आंसर है नियर साइटेड, ठीक है, ठीक है, वो अभी हम देख लेंगे, प्योर और इम्प्योर वाले का देख लेंगे, उसका डायग्राम बनाना पड़ेगा पूरा, ठीक है। हम मैं ना अपने फॉर्मेट के हिसाब से बता रहा हूं, लेकिन मैं ना एक डायग्राम से बताऊंगा तो वो सही रहेगा, ठीक है। और लेफ्ट और राइट आरटीएम का भी कंसेप्ट देख लेंगे एक बार, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, which of the following combination, उसमें थोड़ा सा डाउट है इसलिए मैं उस क्वेश्चन को अभी होल्ड पे रख रहा हूं और आपको भी बता रहा हूं कि जो मैंने आंसर बताया उसको अभी एक्सेप्ट मत करिएगा, ठीक है, जो मैं आपको दोबारा बताऊंगा, ठीक है, वो आपका सही आंसर होगा, ठीक है, पहली बात ये, ठीक है। Which of the following combination is most likely to form covalent bond, ठीक है, तो अगर कोवेलेंट क्या है, शेयरिंग है। अब शेयरिंग किसमें हो सकती है, ऑक्सीजन और क्लोरीन में हो सकती है, ठीक है, ऑक्सीजन और क्लोरीन में हो सकती है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हाँ जी, ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है। Which of the following hormone is found in the gaseous form, answer क्या इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएगा, ठीक है। आंसर क्या है बच्चे इसका, इथाइलिन है, क्योंकि फलों को पकाने के लिए एग्जैक्टली यही यूज होता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए। साठ क्वेश्चन करते हैं, साठ क्वेश्चन करने के बाद ये क्लास डेली आठ पीएम पे हो रही है, ठीक है, एट पीएम पे ये क्लास डेली हो रहा है, ठीक है, wifistudy studio चैनल पर। साठ क्वेश्चन करने के बाद अपना क्या है, ठीक है, दूसरी क्लास करेंगे नौ बजे करंट अफेयर की। बताइए, डायग्नोसिस ऑफ कैंसर के लिए बायोप्सी होता है, ठीक है। इंसेक्टिवरस प्लांट ट्रैप इंसेक्ट फोर, देखो यार बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इंसेक्टिवरस जो है ट्रैप इंसेक्ट फोर नाइट्रोजन। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये क्लास दस बज के पंद्रह मिनट पे होगी एग्जैक्टली, ठीक है, wifistudy चैनल पर। ये क्वेश्चन नहीं करना। फाइनल क्वेश्चन, क्रायोजेनिक science किससे संबंधित है, जल्दी से बताएं, क्रायोजेनिक science किससे संबंधित है, ये संबंधित है लो टेम्परेचर से, ठीक है। तो अपने आज के जो आठ बजे के जो सेशन के क्वेश्चन थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। अब वो, अब जितने भी बच्चे देख रहे हैं ना, अभी हम क्या करने वाले हैं कि अब करंट अफेयर पढ़ेंगे नौ बजे, ठीक है, नौ बजे करंट अफेयर पढ़ेंगे, ठीक है, मिस मत करिएगा नौ बजे के करंट अफेयर सेशन को, ठीक है। कहाँ पे होगा, Unacademy फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। क्वेश्चन बहुत सारे हैं लेकिन ये रेगुलरली चलते हैं तो आपको कंटेंट इसी में कंटिन्यूएशन में मिलता है, ठीक है। चलिए अभी हम क्या करेंगे, नौ बजे करंट अफेयर में जुड़ते हैं, ठीक है। ये करंट अफेयर का सेशन है, 9 पीएम पे होगा। इसका लिंक कहां पे है याद रखिएगा, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अगर आप मुझसे डेली जुड़ना चाहते हो तो एक बार यूट्यूब पे सर्च करिए Indian polity by Aman sir और उसके छह घंटे के सेशन को एक बारी ओपन जरूर करके देखिए, ठीक है। Indian polity by Aman sir छह घंटे वाला मैराथन ओपन करिएगा, ठीक है। बाकी करंट अफेयर का लिंक 9 पीएम पे ये जो है इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Live Aman refer code use करिए, ठीक है। और जो हार्ट वाला एक क्वेश्चन है उसको स्किप करके बाकी सभी क्वेश्चन एकदम करेक्ट और सब कुछ आपको पढ़ना है, ठीक है। अभी क्लास होगी Unacademy पे, फ्री क्लास होगी, स्पेशल क्लास, ठीक है। अपना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। कोर्सेज अगर आप जुड़ रहे हो तो कोर्सेज में आप ना सीधा आप कंप्लीट बैचेस में जुड़ो, ठीक है। आप कंप्लीट बैचेस में जुड़ रहे हो, कहने का मतलब सभी सब्जेक्ट कर रहे हो और हर एक एग्जाम को कवर करने के लिए एक ही कोर्स, ठीक है। वो कोर्स क्या है, एसएससी में मिल रहा है आपको directly, SSC goal, get subscription में क्लिक करिए और मंथ सिलेक्ट करके रेफर कोड यूज करिए लाइव अमन, ठीक है। अब इसका बेनिफिट क्या है, पहली बात तो ना आप 12 मंथ से कम करना मत, आपको बहुत ज्यादा फायदा होता है अगर आप 12 मंथ या 24 करते हो, क्योंकि आपकी कॉस्ट ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। रेफर कोड लाइव वाला लगाने से आपका 10% डिस्काउंट है, ठीक है। तो ये सब चीजें करिए, सेशन को अभी एंड कर रहे हैं, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, ठीक है, मेरे नेक्स्ट सेशन का 9 बजे के करंट अफेयर का, उसको जरूर देखिए। ये क्लास डेली होगी, ठीक है, डेली क्लास हो रही है 8 बजे। बाकी आपके IB के लिए सेशन में लेके आऊंगा, ठीक है। और जो प्योर इम्प्योर वाला क्वेश्चन है उसको स्किप करके चलेंगे, बाकी सभी क्वेश्चन आप एक बार रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। चलिए धन्यवाद, सेशन को एंड करते हैं।